Transport corporation of India TCI के बोर्ड ने एक हज़ार दो सौ रुपये प्रति शेयर के भाव पर एक सौ उनसठ करोड़ रुपये तक के शेयर बायबैक को मंजूरी दे दी है। शनिवार को कंपनी ने एक एक्सचेंज फाइलिंग में जानकारी दी। ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के बोर्ड ने 24 अगस्त 2024 को आयोजित अपनी बैठक में टेंडर ऑफर रूट के जरिए प्रोपोर्शनेट बेसिस पर 1200 रुपये प्रति इक्विटी शेयर की कीमत पर कंपनी के तेरह लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस इक्विटी शेयरों की बायबैक को मंजूरी दे दी है। कंपनी के बोर्ड ने 4 सितंबर 2024 को रिकॉर्ड डेट तय की है। कंपनी का पहला बायबैक कंपनी का पहला बायबैक होगा। कंपनी ने कभी भी बोनस शेयर जारी नहीं किए हैं या अपने स्टॉक को विभाजित नहीं किया है, हालांकि इसने शेयरधारकों को डिविडेंड का भुगतान किया है। Transport corporation of India limited के शेयरों में गुरुवार को शुरुआती कारोबार में 16 फीसदी तक की बढ़ोतरी देखने को मिली थी, जब कंपनी ने एक्सचेंजों को प्रस्तावित शेयर बायबैक की जानकारी दी। टीसीआई अब सत्रहवीं कंपनी बन गई है जिसने इस साल 23 जुलाई को बजट 2024 के बाद शेयर बायबैक की घोषणा की है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा बजट भाषण के दौरान किए गए टैक्स बदलावों के बाद कंपनियां बायबैक की घोषणा करने में जल्दबाजी कर रही हैं। इक्विटी शेयरों के बायबैक से प्राप्त आय पर अब टैक्स शेयरधारक के हाथ में लगेगा, न कि कंपनी के हाथ में, जैसा कि पहले होता था। शेयर का प्रदर्शन। Transport corporation of India TCI का शेयर शुक्रवार को एक दशमलव एक चार फीसदी की गिरावट के साथ एक हज़ार एक सौ उनचास रुपये पर बंद हुआ। पिछले एक साल में कंपनी के शेयर में चौवालीस दशमलव आठ चार फीसदी की तेजी देखने को मिली है। शेयर का बावन वीक हाई एक हज़ार दो सौ अड़तीस रुपये है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।